नोवश्कार एक्सलेंसीच बंगलादेश के राश्पती अब्दुल हमिजी प्रजान मंत्री शेख हसेना जी क्रिशी मंत्री डॉक्टर मौहमद अब्दुर्र रजाग जी मेडम सेख रहना जी अन्य गणमान्य अतिजिगाण शोनार बंगलादेशेर प्रियो बंदुरा आप सभी का यसने मेरे जीवन के अन्मोल पलों में से एक है मुझे खुशी है कि बंगलादेश की विकास यात्रा के इस अहर्म पड़ाव में आपने मुझे भी शामिल किया आज बंगलादेश का राष्ट्रिय दिवस है तो शाधिर्ता के पचासवी वर्षगाण भी है इसी साल ही भारत बंगलादेश मैत्री के पचास वर्ष पुरे हो रहे हैं जातिर पिता बॉंग बॉंदो शेख मुझमर रहमान की जन्मचति का इवर्ष दोनों देशों के सबंदों को और मजबूत कर रहा है एक्सलेंसीज राश्पती अब्दुल हामिज जी प्रदानमंत्री सेख हचिना जी और बंगलादेश के नाजरी कोंखा मैं आभार प्रगड करता हूं आपने अपने इस गवर्व स्वा लिक्षणों में इस उत्सों में भागिदार बनने के लिए भारत को सप्रेम निमंत्रन दिया मैं सभी भारतियों के तरफ से आप सभी को बंगलादेश के सभी नाजरीकों को हार्दिक बढ़ाई देता हूं मैं बंग बंगो शेख मुझूबर रह्मान जी को आदर पुर्वर सद्धान देता हूं जिनोंने बंगलादेश और यहां के लोकों के उनके लिए अपना जीवन नियुचावर कर दिया हम भारुत माच्वों के लिए गवरों की बात है कि हमेरी शेख मुझूबर रह्मान जी को गांदी शांती सम्मान देने का आउसर मिला मैं यहां अभी इस कारकम में भब्य प्रस्तुदी देने वाले सभी कलाकारों की भी सराना करता हूँ बंदुगाउं मैं आज याद कर रहा हूँ बंगला देश क्यों लाखों बेटे बेटियों को जिनों ने अपने देश अपनी भाशा अपनी संस्कृति के लिए अंगिनर अक्त्याचार सहें अपना खून दिया अपनी जिन्दगी दाओं पर लगा दी मैं आज याद कर रहा हूँ मुक्ति जुद्धों के सुर्वीरों को मैं आज याद कर रहा हूँ शहीद दिरेंग्रों नाद द्वत्तों को शिच्छावीद रोफिक उत्दिन अहमत को भाशा सहीद सलाम रोफिक बरकर जब्बार और शाफियों जीपो मैं आज भार के सेना के उन्वीर जमानों को भी नमन करता हूँ जो मुक्ति जुद्धों में बंगला देश के भाई बहरों के साथ खड़े हुए जिन्होंने मुक्ति जुद्धों में अपना लहू दिया अपना बनिदान दिया और आजार मंगला देश के सपने को थाकार करने ने बहुर बड़ी भूमिका निपाई फिल मार्सल, सैं मानिक्षा, जन्रल अरोरा, जन्रल जेपन, लांज माइक अलवर्ट एका, ग्रूप कैप्टेन चन्दंसी, कैप्टेन मोहन नाराइड राव सामां ऐसे अंगिले, जितने ही वीर हैं, जिनके नित्रुत्व और साहज की तठाएं, हमें प्रेरिक करती हैं बांगा देश सरकार भारा, इन वीरों की स्पूर्टी में, आर्शुक्राइड में, वार्ड मेमोरियल समर्पित किया गया है मैं इसके लिए आपका अभार रेता करता हूं मुझे खुशी है कि मुक्ति जुद्व में सामीर कई भार के साहिनी आज विशेष का रुप से इस कारकम में मेरे साथ उपस्तित भी है बंगला देश के मेरे भाई और भेनों यहां की नौजवान पीड़ी को कि मैं एक और वाग्या कराना चाहूंगा और वाग्यों के साथ याद दिलाना चाहूंगा बंगला देश की आजाजी के लिए संगर्ष में उस संगर्ष में सामिल होना मेरे जीवन के भी पहले अंदोरों में से एक था मेरी उम्रा बीश-बाइस साल रही होगी जब मैंने और मेरे 20 साथ को ने बंगला देश के लोगों की आजाजी के लिए सत्यांगर्ष किया था बंगला देश के आजाजी के समर्ष में तब मैंने गिर्ता नहीं भी दी थी और जेल गाने का उसर भी आया था यानि बंगला देश की आजाजी के लिए जितनी तड़ इधर थी उतनी ही तड़ उधर भी थी यहां पाकिस्तान की सेगा ने जो जदन ने अप्राज अरत्य अचार किये थी वो तस्वीरें विच्छित करती थी कई दिन तर सोने नहीं देती थी गोविंदो हंदर जीने तहां ता एक शागोर रखतेर बिदिमोय बांगलार शाधिनमता अनले धरा आमराथ तोमादेर फुलबोना यानि जिनोंने अपने रखत के सागर से बंगलादेर को आजाधि जलाई हम उने भूलेंगे नहीं बंदुगों एक मिरंकुत सरकार अपने ही नागरीकों का जन संहार कर रही थी उनकी भाषा उनकी आवाज उनकी पहचां को कुचल रही थी कि अपरेशन सर्च लाई कि उसक्रूरता को दमन और अप्चाचार के बारे में विश्व में उतनी चर्चा नहीं किया है जितनी उसकी चर्चा होनी चाहिए बंदू बंदू इन सबके बीच यहां के लोगों और अंभांतियों के लिए आशा की किरंथे बंदू सेख मुझबुर्रमान बंदू के होसले ने उनके नित्रुत्वने यह तैय कर दिया था कि कोई भी ताकर कोई भी ताकर बंगलादेश को गुलाम नहीं रख सकती है ुप बंदू नहीं किया ता इवारेर ऐवारेर शंग्राम आमादेर मुप्तिर्षव्राभ है कि इस सदिन ऊतार् wanna इस8 मुप्ति के लिए है इसमार्चागराम आजन आजादी के लिए हैं उनके नित्रुत में यहां के सामान ने मानवी पुरुष हो या स्त्री हो किसान नौजवार जिचर कामजा सब एक साथ आकर मुक्ति वाहिनी बन गए और इसलिए आज का यह अउसर मुझी बोर्षे बॉंग बंदु के वीजन उनके अधर्शों उनके सांस को याद करने का भी दीन है यह समय चिरोवित्रोही चिरोवित्रोही को मुक्ति जुद्धों की भावना को फिर से याद करने का समय है बंदुगों बांगलादेश के स्वाधिंता संग्राम को भारत के कौने कौने से हर पार्टी से समाज के हर वर्ग से समर्थन प्राप्ट प्रफार तद्कालिंग तुद्धान मत्री स्रिमती इद्रा गांडी जी के प्रयास और उनकी महत्वकुल भूमी का सर्वविदित है उसी दोर में 6 दिसम्बर 1971 को अटल में हैरिवाध पाइजी ने कहा था हम न केवल मुक्ति संग्राम में अपने जीवन की आहूती देने वालों के साथ लड़ रहे हैं लेकिन हम इतिहास को एक नई दिशा देने का भी प्रयात कर रहे हैं कि आज बांगला देश में अपनी आजादी के लिए लड़ने वालों और भार किये जमानों का रख साथ साथ बहना हाई यह रखतर ऐसे समंदों का निर्मार करेगा जो किसी भी दमाव से तूटेंगे नहीं जो किसी भी कुट निती की का शिकार नहीं बनेंगे हमारे पुर्वर राश्पती प्रणमुधर जीजे प्रणदा ने कहा था बॉंग बंदू को उन्होंने एक टारलेस स्टेश्मेंट कहा था उन्होंने कहा था कि सेज मुझमिर रह्मान का जीवन धैलिया प्रतिवद्दता और आत्मसयम का पती है बंदुगोंड ये एक सुकत से योग है कि मंगला देज के आजादी के पतास वर्ष और भारत की आजादी के पतातर वर्ष का पड़ाव एक साथ ही आया है हम दोनों ही देशों के लिए 21 सबी में अगले 25 वर्षों की आत्रा बहुत ही महत्पुन है हमारी विरासत भी साथी है हमारा विकात भी साजा है हमारे लक्ष भी साजे है हमारी चुनोद्यां भी साजी है हमें याद रखना है कि व्यापार और उद्योग्व है जहां हमारे लिए एक जैसी संभावना है तो आतंकबाद जैसे समान खतरे भी है जो सोच और शक्तियां इस प्रकार की अमानविय गटनाओं को अंजाब देती है वो अब भी सक्रिय है हमें उनसे सावधान भी रहना चाहिए और उनसे मुकामला करने के लिए संगठित भी रहना होगा हम दोनों ही देशों के पास लोगतंत्र की ताकत है आगे बढ़ने का स्पस्ट भीजन है भारत और मंगला देश एक साथ बिलकर आगे बढ़े इस पूरे छेत्र के विकात के लिए उतना ही जनुदी है और इसलिए आज भारत और मंगला देश दोनों ही देशों की सरकारे इस सम्वेजन सिर्था को समझ कर इस दिशा में सार्थक प्रयास कर रही हमने दिखा दिया है कि आपसी विश्वास और सयोग से हर एक समाधान हो सकता है हमारा लेंड बाउंडरी अगिर्मेंट भी इसी का गवाह है कोरोना के इस कालखन में भी दोनों देशों के बीच बहतरीन तांग मेल रहा है हमने सार्ख कोविट फंड के सापना में सयोग किया अपने हिउमन रिसोर्स की चेलिंग में सयोग किया भारत को इस बात की बहुत खुशी है कि मेड इंडिया वैक्सिन्स बंगलादेश के हमारे बहनों और भाईयों के काम आ रही है मुझे आध है वो तस्विरें जबी साथ 26 जनवरी को भारत के गणतंत्र दीवस पर बांगलादेश आम फोर्सिस के कि ट्राइ सर्विस कंटिजन से शोनो एक्टीर शोनो एक्टीर मुझे बोरे थे के इस धून पर दिल्ली में परेड कि भारत और मंगलादेश का भविश सद्भाव भरे आप विश्वा आपसी विश्वास भरे ऐसे ही आंगरित पलों का इंतिजार कर रहा है साथियों भारत बंगलादेश के समंदों को मजबूत करने के लिए दोनों ही देशों के यूथ में बहतर कनेक्ट की भी उतना ही आवश्यक भारत बंगलादेश समंदों के पचास वर्ष के अवसर पर मैं बंगलादेश के पचास एंट्रप्रिनर्स को भारत आमत्रित करना चाहूंगा यह भारत आएं हमारे स्टांडर्प और इरोवेशन इकोसिस्टिम से जुड़े वेंचर कैपिटालिस से मुलाकात करें हम भी उनसे सिखेंगे उन्हें भी सिखने का अवसर मिलेगा मैं इसके साथ साथ बंगलादेश के लुवाओं के लिए सुबर्नो जेंती स्कॉलर्शिप की गोशना भी कर रहा हूँ साथ्यों बंग बंदु सेख मुजीबर रहमान जी ने कहा था बंगलादेश इत्किहां से शाथिन राष्ट्रों हिसे वे टिके ठागवे बंगलादेश को दबा कर दे रख सके बंग बंदु का ये उद्गोश बंगलादेश के अस्तित्व का विरोज करने वालों को चेतावनी भी थी और बंगलादेश के सामर्थ पर विश्वाथ भी था मुझे खुशी है कि सेख हसिनाजी के नेत्रुतों में बंगलादेश दुनिया में अपना दम खम दिखा रहा है जिन लोगों को बंगलादेश के मिरमान पर इसराथ था जिन लोगों को बंगलादेश के अस्तित्व पराशिका थी उन्हें बंगलादेश ने गवलत शावित किया है साथियों हमारे साथ काजी नजरों इसलाम अर्पुर्दे ब्रवेन राठ ठाकुर की समान विरासत की प्रेना है गुदेर ने कहा था कानाई आमा देर हाथे कारा कारी कोरे ताई शबे मिले देरी कारोना ही शहे को भू यानि हमारे पास गवानिर के लिए समय नहीं है हमारे पास बजलाव के लिए आगे बढ़नाई ही होगा अब हम और देर नहीं कर सकते हैं ये बार भारत और मंगला देश दोनों पर समान रुट से लागू होती है अपने करोडों लोगों के लिए उनके भविश्य के लिए गरीवी के खिलाव हमारे यूत के लिए आतन के खिलाव लडाई के लिए हमारे लक्ष एक है इसलिए हमारे प्रियाद भी इसी तरह एक जुट होने चाहिए मुझे भी स्वास है भारत बंगलादेश मिलकर तेज गती से प्रदिक करें ये मैं एक बार फिर इस पावन परवपर बंगलादेश के सभी नागरिकों को अनेक अनेक सुपकामनाई देता हूँ और रिजय से आप सभी काम बहुत बहुत दन्यवाद करता हूँ भारोस बंगलादेश मौइतरी चिरोजी भी हो इनी सुपकामनाओं के साथ मैं आपनी बात को समाप्त करता हूँ जोई भांगला जोई हिन जोई हिरो आप मतनाप बढ द दन्यवाद जन्यव